नमस्कार, मैं doctor Deepak Kumar, assistant professor योग विभाग, Uttarakhand मुक्त विश्वविद्यालय, Haldwani. जैसा कि आप देख पा रहे होंगे योग दर्शन का एक सामान्य परिचय, जिसकी जो पहली श्रृंखला थी, योग दर्शन के बारे में जाना था कि योग दर्शन भारतीय परंपरा में कितने दर्शनों का वर्णन है, जिसमें आस्तिक नास्तिक दर्शनों का वर्णन हमने पढ़ा था। उसमें से फिर योग दर्शन की सामान्य सामान्य परिचय में हम चल रहे थे, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि जो योग दर्शन है उसमें मुख्य कितने तत्वों का वर्णन है, उन तत्वों को हमने एक एक करके जाना था। उसके बाद उसमें जो ईश्वर का वर्णन दिया गया है, पुरुष का वर्णन दिया, प्रकृति का जो वर्णन बताया गया था, उसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम इसमें शुरू करेंगे कि सबसे प्रथम कि जो एक परिभाषा मैंने आपको पिछली श्रृंखला में भी बताई थी, तो उसमें हमने जो 25 टोटल जो 26 तत्व हैं उनका वर्णन पढ़ा था कि इस भौतिक पंच भौतिक शरीर में जो जो 26 तत्व, जो 25 तत्व हैं वो कौन कौन से हैं और छब्बीसवां जो तत्व है ईश्वर है। इस प्रकार से हमने वो जाना था। इसी में आगे जो हम आज पढ़ेंगे कि जो एक योग की परिभाषा उसमें दी गई है, योगस्य चित्तवृत्ति निरोधः, इस परिभाषा के अंतर्गत संपूर्ण योग समाया हुआ है। इसमें महर्षि पतंजलि ने योग के बारे में बताया है कि योग क्या है, चित्त क्या है, वृत्तियां क्या हैं, उनके निरोध के क्या उपाय हैं। इसको ही योगस्य चित्तवृत्ति निरोध, जब चित्त की वृत्तियों का निरोध हो जाता है उसी को योग का नाम दिया गया है। जैसे कि सर्वप्रथम हमने ये परिभाषा आपको बताई, उसमें ही बताया गया है कि जो चित्त की वृत्तियां हैं, जितनी भी जो वृत्तियां हैं उनका सर्वथा रुक जाना या उनका निरोध हो जाना ही वह स्थिति ही क्या कहलाती है, कैवल्य की स्थिति कहलाती है, या उसको ही योग का यहाँ पर नाम दिया गया है। जब चित्त की जो वृत्तियां हैं वो समाप्त हो जाती हैं या उनका निरोध हो जाता है, नई वृत्तियां नहीं बनती हैं, पुरानी वृत्तियों का निरोध हो जाता है, वही स्थिति कैवल्य की स्थिति कहलाती है। तो हमारा जो यहाँ पर जो योग, जो हमने पहले इसमें चार चीज़ों का वर्णन किया था, हमने योग, चित्त और वृत्ति और निरोध, ये चार चीज़ों का इस परिभाषा में वर्णन आता है। इसमें योग शब्द का जो अर्थ आपने जाना कि इसमें ही पहले जो इसका दूसरा सूत्र है उसी में महर्षि पतंजलि ने बताया कि जब चित्त की समस्त वृत्तियों का निरोध हो जाता है तो उसी को ही योग कहा जाता है। तो इसके बाद हम जानेंगे जो चित्त के बारे में यहाँ पर योग दर्शन में क्या कहा गया है। चित्त का वहाँ पर क्या है, जब जो मन, बुद्धि और अहंकार, इन तीनों का सम्मिलित जो रूप है उसको यहाँ पर क्या, किसकी संज्ञा दी गई है, चित्त का नाम दिया गया है। तो चित्त का जो नाम दिया गया है यहाँ पर, जो तीनों का सम्मिलित रूप है, तो चित्त को त्रिगुणात्मक कहा जाता है। और चित्त क्या है, प्रकृति इसका एक तत्व है, तो उसको उसके सम्मिलित होने के कारण उसको जड़ होता है चित्त, ना कि चेतन होता है। तो बहुत बार यह प्रश्न आता है कि चित्त क्या है? तो चित्त जड़ है। तो त्रिगुणात्मक होने के कारण इसे त्रिगुणात्मक है और जड़ है, अचेतन है। इसी को आगे महर्षि व्यास ने इसमें एक भाष्य लिखा, योग दर्शन के ऊपर महर्षि व्यास ने एक भाष्य लिखा, जिसको व्यास भाष्य कहा गया। उसमें योग दर्शन के समस्त योग दर्शन के ऊपर एक भाष्य लिखा गया। उस भाष्य को योग भाष्य के नाम से जाना गया, जिसमें उन्होंने चित्त की कुछ अवस्थाएँ जिसको भूमियाँ भी कहते हैं, चित्त की भूमियाँ, उसका वर्णन इसमें किया गया, जिसमें इसी के लिए हम अलग से एक वीडियो बनाएँगे कि चित्त की कौन कौन सी भूमियाँ हैं कौन कौन सी स्थिति इनकी होती है। तो उसमें उन्होंने बताया कि जो मुण है, सॉरी, क्षिप्त है, मुण है, विक्षिप्त है, एकाग्र और निरुद्ध, ये चार जो पाँच अवस्थाएँ चित्त की बताई गई हैं कौन कौन सी? क्षिप्त, मुण, विक्षिप्त, एकाग्र और निरुद्ध, ये जो पाँच अवस्थाएँ हैं चित्त की, उसी के अनुसार उनके जो मैंने जो अभी बताया आपको, त्रिगुणात्मक होती है। तो सतोगुण, रजोगुण या तमोगुण, ठीक, ये तीन प्रकार के गुण होते हैं, जिसे हम सात्विक गुण, तामसिक गुण कहते हैं, रजोगुण कहते हैं, सात्विक गुण कहते हैं। तो ये तीनों गुणों से जो युक्त है त्रिगुणात्मक जो हमारा चित्त है, तो उसका जो अवस्थाएँ हैं, जो जो मैंने अभी आपको बताई कि जो चित्त की अवस्थाएँ हैं, जैसे आप देख पा रहे होंगे कि क्षिप्त अवस्था में रजोगुण प्रधान रहता है, मूल अवस्था में तमोगुण प्रधान रहता है, विक्षिप्त अवस्था में सतोगुण प्रधान रहता है। जब चित्त की एकाग्रता अवस्था आ जाती है तो उस अवस्था में चित्त साम्य अवस्था में होता है, और लास्ट जो निरुद्धावस्था में जब चित्त होता है तो उसमें उसी को ही चित्त वृत्ति निरोध का नाम दिया गया है या कैवल्य का नाम दिया गया है, जब सारी चित्त की वृत्तियों का निरोध हो जाता है। तो अब अगला टॉपिक जो आता है वृत्ति के बारे में। वृत्ति के बारे में क्या बताया गया? वृत्ति को हम ऐसे समझते हैं कि बहुत बार हम एक एग्जाम्पल सुनते हैं कि जो वृत्ति है उसको एक तरंग का नाम नाम दिया गया है कि ऐसा मानिए कि जैसे हम एक तालाब है, वो उसमें जल भरा हुआ है, जब तक वो शांत है मतलब उसको चित्त का रूप दिया गया। जब उसमें कोई हलचल होती है या तरंग उत्पन्न होती है, वो पूरे तालाब को हलचल पैदा करता है। तो वैसे ही हमारे चित्त में जब कोई विचार या कोई तरंग वो हलचल पैदा करती है तो उसी को ही तरंग या उसी को ही चित्त का नाम दिया गया है। वैसे कि जो चित्त है हमारा एकदम शांत है, जब उसमें कोई संस्कार नहीं है, कोई वृत्तियाँ नहीं है, तो एकदम शांत जलाशय के समान है। जब उसमें कोई विचार या उसमें जो तरंगें उत्पन्न होती हैं तो उसकी ही वृत्ति नाम दिया गया है। तो योग दर्शन में क्या कहा गया है कि वृत्तय पंचतय क्लिष्टा अक्लिष्टा, मतलब जो वृत्तियाँ हैं, जो पाँच प्रकार की वृत्तियाँ बताई गई हैं, वह क्लिष्ट और अक्लिष्ट दो प्रकार की होती हैं। जो क्लिष्ट होती हैं उससे व्यक्ति को, जो साधक है उसको क्लिष्ट दुख का कारण उसका बनती है, अक्लिष्ट जो होती है वो सुख का कारण बनती है। अर्थात संस्कार दोनों का ही बनेगा, क्लिष्ट का भी अक्लिष्ट का भी। और यही संस्कार व्यक्ति को जाति और आयु भोग, ये तीनों चीजें कौन सी जाति में जाएगा, कौन से भोग उत्पन्न कर पाएगा, और जाति, आयु और भोग, ये तीन चीजें उसको प्राप्त होती हैं इसी के आधार पर।
आगे उन्होंने बताया महर्षि पतंजलि ने कि जो पाँच प्रकार की जो वृत्तियाँ हैं, प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृत्य, मतलब ये पाँच प्रकार की जो प्रमाण है, जो वृत्तियाँ हैं चित्त की, वो पाँच प्रकार की होती हैं और उसकी जो अवस्थाएँ हैं दो होती हैं, एक क्लिष्ट होती है, अक्लिष्ट होती हैं। तो जो पाँचों प्रकार की जो ये वृत्तियाँ हैं, प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा और स्मृति, ये पाँच प्रकार के वृत्तियों की चर्चा इसमें की गई है। सबसे पहले प्रमाण की बात कही गई है, तो प्रमाण में उन्होंने कहा प्रत्यक्षा अनुमाना गमा प्रमाणानि, अर्थात प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम, ये तीन प्रकार के प्रत्यक्ष प्रमाण हैं और इसी से हमें प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। तो प्रत्यक्ष का अर्थात ये होता है कि जिससे हमें सच्चा ज्ञान प्राप्त होता है, मतलब जब हमारा जो प्रमाण है, जो प्रत्यक्ष प्रमाण है, तो प्रत्यक्ष की जहाँ पर बात कही है, प्रत्यक्ष जो प्रमाण होता है वो तीन प्रकार का होता है, प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम। प्रत्यक्ष की बात जब हम बा, बात करेंगे, प्रत्यक्ष का मतलब होता है कि जिस जो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जिसका हमें सच्चा ज्ञान प्राप्त होता है, मतलब जो हमारी पाँच ज्ञानेंद्रियाँ हैं, चाहे आँख है, कान है, हमारी नासिका है, जीभ है और त्वचा है, इनके माध्यम से जो हमें प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त होता है उसको हम प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। जिसमें अर्थात मान लीजिए वस्तु का और जो हमारी इंद्रियाँ हैं उनका सन्निकर्ष हो जाना, मतलब मान लीजिए कोई वस्तु है और हमारी इंद्रियाँ हैं, इंद्रियाँ हमारी ज्ञानेंद्रियाँ कौन सी हैं, पाँच ज्ञानेंद्रियों की बात कही गई है, उनका और उस वस्तु का जब सन्निकर्ष एक दूसरे के निकट आ जाते हैं तो हमें उसका ज्ञान प्राप्त होता है, उसे ही हम प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। मान लीजिए आप किसी पुस्तक को देख रहे हैं तो पुस्तक को किसने देखा, आंखों ने देखा। आंख का और पुस्तक का, पुस्तक एक वस्तु है, उसका एकदम सन्निकर्ष हो जाना, एक दूसरे के निकट आ जाना, इससे जो हमें ज्ञान प्राप्त होता है उसको क्या कहते हैं, प्रत्यक्ष ज्ञान कहते हैं। और उसके बाद जो अनुमान प्रमाण की बात यहाँ पर कही गई है, अनुमान का जो है पदार्थ का एक अनुमान के आधार पर हम जिसका ज्ञान लगाते हैं, लेकिन जो प्रत्यक्ष हो, अनुमान हो, आगम हो, ये सारी चीजें किस पर डिपेंड करती हैं, हमारे संस्कारों पर डिपेंड करती हैं। संस्कारों के माध्यम से ही हम प्रत्यक्ष का अनुमान लगा पाते हैं, या अनुमान का प्रमाण का या आगम का। प्रत्यक्ष का भी ज्ञान हमें तभी अनुभूति होती है जो हमारे चित्त में उसका संस्कार पहले से विद्यमान रहता है, उसी के आधार पर हम प्रत्यक्ष की, जब मान लीजिए किताब के मैंने एग्जाम्पल आपको दिया, तो हमने वो पूर्व में भूत, पूर्व में हमारे ज्ञान में, पूर्व मेरी दृष्टि में या पूर्व में उसके बारे में जानता हूँ, देखा हुआ है, उसका संस्कार मेरे चित्त में है, जिसके आधार पर मैं ये आपको बता पा रहा हूँ कि ये एक पुस्तक है। तो वो हुई संस्कारों के आधार पर ही प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। तो उसके बाद अनुमान प्रमाण भी हमारा तीन प्रकार का होता है, जिसको हम पूर्ववत कहते हैं, शेषवत कहते हैं, सामान्य दृष्टि कहते हैं। पूर्ववत मतलब पहले अनुमान लगा लेना, पूर्ववत शेषवत मतलब बाद में अनुमान लगाना, और सामान्य दृष्टि मतलब एक सामान्य जो अनुमान लगाते हैं, जैसे पूरब से सूर्य का उदय होता है, एक, एक सामान्य अनुमान है। और पूर्ववत अनुमान वो अनुमान होता है जिसमें हम पहले अनुमान लगाते हैं। जैसे कि सामान्य एक उदाहरण दिया जाता है कि आसमान पे जो बादल छाए हुए हैं, काले बादल हैं, तो और बादल की आवाज़ आ रही है तो उस बिजली कड़क रही है, तो उसमें हम एक अनुमान लगाते हैं कि आगामी कुछ समय में वर्षा होने वाली है, तो उसको कहते हैं पूर्वानुमान लगा लेना। सेम उसे ही वैसे ही जो दूसरा अनुमान है हमारा शेषवत जो अनुमान होता है, उसमें भी हम एक सामान्य उदाहरण देते हैं कि जैसे कोई मान लीजिए आप सोए हुए हैं और सोने के बाद आप एकदम उठे तो आपने देखा कि आपके चारों तरफ गीला हो रहा है, बाहर आप निकले तो पूरा कीचड़ हो रखा है, पानी कहीं पानी भरा हुआ है, तो उससे कि अनुमान क्या लगाया जाता है कि बारिश हुई थी थोड़ी देर पहले, लेकिन आपने बारिश देखी नहीं, आपने केवल क्या देखा, गीला देखा, कीचड़ देखा या तालाब बना हुआ देखा, तो उसको कहते हैं शेषवत अनुमान। बाद में अनुमान लगा लेना कि पहले बारिश हुई थी। तो ये भी हमारे संस्कार के आधार पर ही डिपेंड करता है कि संस्कार के माध्यम से ही हमें प्रत्यक्ष का भी ज्ञान होता है, अनुमान का भी ज्ञान होता है, चाहे वो पूर्ववत हो, शेषवत हो, सामान्य दृष्टि हो। हमारे चित्त में उसका संस्कार रहता है जिसके आधार पर हम अनुमान लगाते हैं कि वर्षा होने वाली है या वर्षा हो चुकी है, इस या जो मैंने आपसे सामान्य दृष्टि अनुमान की बात कही। तो लास्ट में एक अनु प्रमाण की बात और कही गई है, अनु आगम प्रमाण की। आगम प्रमाण में इन्होंने बात कही गई है, जो भी हमारे ऋषि मुनि हैं या वेद शास्त्रों में जब हम कुछ पढ़ते हैं, उनके द्वारा जो वचन कहे गए हैं, चाहे हम पुस्तकों पढ़ें, भगवत गीता पढ़ें, उपनिषद पढ़ें या रामायण पढ़ें, उनमें जो शब्द लिखे गए हैं उनके आधार पर कुछ जो हम हमें जो ज्ञान की अनुभूति होती है उसको हम आगम प्रमाण कहते हैं। तो इस प्रकार से योग दर्शन में जो हमने पांच वृत्तियां बताई गई हैं, प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा और स्मृति, उसमें से जो एक प्रमाण है, प्रमाण के बारे में हमने पढ़ा कि प्रमाण किसको कहते हैं और प्रमाण का जो प्रत्यक्ष, अनुमान और आगम, इसके जो तीन भेद हैं उसके बारे में जाना। आगे के जो प्रमाणों का जो बारे में हम अगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे कि जो विपर्य है, विकल्प है, निद्रा और स्मृति, ये प्रमाण कौन कौन से हैं और चित्त में किस प्रकार से संस्कार पैदा करते हैं और इनका जो मूल जननी जो है अविद्या के कारण ही यह जो वृत्तियां होती हैं हमारे चित्त पर संस्कार उत्पन्न करती है। तो उसके बारे में अगले उसमें पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप सभी का नमस्कार।